तो आज हम लोग देखने वाले कैसे हम लोग इस prime in a binary string इस प्रॉब्लम को जो हमारा January Long challenge का जो प्रॉब्लम है इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो हम लोग को, को क्या क्वेश्चन दिया है वो पहले हम लोग समझ लेते हैं। हमको दिया है कुछ आ, हम लोग पहले एक सिंपली एक इसको देते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल। तो वन वन वन, तो ये है हमारा स्ट्रिंग, ठीक है। तो ये हो गया हमारा स्ट्रिंग। तो इसमें से तो ये स्ट्रिंग हमारा क्या है, ये स्ट्रिंग हमारा क्या है, ये है हमारा वन, ये है टू, ये है फोर, सेवन है हमारा डेसिमल में, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली हमको चेक करना है कि ये जो हमारा स्ट्रिंग दिया है इसमें से जो भी सबस्ट्रिंग हमारे पास आता है, सबस्ट्रिंग क्या क्या है हमारे पास, one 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 one, ऐसा कुछ आता है, ठीक है। तो ये दोनों तो सेम ही है, तो ये आप इरेज कर दो, कोई बात नहीं। तो ये है हमारा सबस्ट्रिंग। तो ये सबस्ट्रिंग, ये है हमारा वन, ये हमारा थ्री एंड ये है हमारा सेवन। तो देखो जो हमारा सबस्ट्रिंग हमको बना, ये सब हमारा एक क्या, जो हमारा सबस्ट्रिंग का जो डेसिमल फॉर्म बना वो हमारा सब कुछ प्राइम नंबर है, ठीक है। तो प्राइम नंबर क्या होता है, तो one and the number itself, उसके बिना और किसी भी नंबर से डिवाइड नहीं होता, तो वो प्राइम नंबर होता है, ठीक है। तो ये देखो हमारे पास जो सबस्ट्रिंग बना तो इसमें से सब हमारा प्राइम नंबर है, तो देन इट्स ओके, ठीक है। तो हमारे पास जो प्राइम हमारे पास तो हमारे पास जो डेसिमल नंबर आया तो इसमें से देखो आप आ, प्राइम नंबर है, सेवन भी प्राइम है, थ्री भी प्राइम है, वन भी प्राइम है, ठीक है। और हमारे पास एटलीस्ट वन प्राइम होगा तो हम लोग सिंपली यस प्रिंट कर देंगे, ठीक है। और अगर हमारे पास एक भी प्राइम नंबर नहीं है सब स्ट्रिंग के अंदर तो हम लोग सिंपली प्रिंट कर देंगे नो, ठीक है। तो हम लोग इसको कैसे कर सकते हैं, एक तरीका हो सकता है कि आप सबको एक बार आ, इसका सब स्ट्रिंग निकालो, उसको चेक करो कि वो आ, हमारा प्राइम है या नहीं। तो इससे बेहतर एक तरीका हो सकता है कि अगर आप इस स्ट्रिंग को देखो, स्ट्रिंग हमारे पास जो स्ट्रिंग आता है आ, जो हमारा स्ट्रिंग है, जो ये हमारा स्ट्रिंग है, इसको मैं as a name S T दे देता हूँ, ठीक है। तो एस टी के अंदर ये हमारा है, ठीक है। तो इसको मैं लिख देता हूँ इधर वन वन वन, ठीक है। तो अगर इस स्ट्रिंग के अंदर हमने कहीं पर भी ये ढूंढ लिया कि वन ज़ीरो है या और वन वन है, तो सिंपली तू बोल दे भाई पॉसिबल है, इसमें एक नंबर है जो प्राइम हो सकता है। तो हम लोग प्रिंट कर देंगे ये यस। और भाई ये हमने कुछ लॉजिक ज़्यादा दिमाग लगा के खुद से कुछ लॉजिक नहीं बनाया, ये ऑब्जर्वेशन से आता है। हमने ऑब्जर्व किया, हमने देखा, हमने बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम्पल सॉल्व किया, उसके बाद हम लोगों को दिखा कि अगर वन ज़ीरो और वन वन होता है तो मतलब एटलीस्ट वन सबस्ट्रिंग होगा, बनेगा कि जो होगा हमारा प्राइम, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, यस प्रिंट कर देंगे, ठीक है। नहीं तो अगर ये हमारा नहीं हुआ, ये मतलब हम लोग कैसे ढूंढेंगे भाई ये है या नहीं, तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, सिंपली जो हमारा एस टी है, एस टी डॉट फाइंड को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। आपको आई थिंक पता होगा कि फाइंड हमारा इस आ, इधर जो हमारा स्ट्रिंग है उसमें से ढूंढ के निकाल देगा हमको कहाँ पर है, मतलब उसका इंडेक्स हमको देगा। हम लोग क्या सर्च करेंगे कि ये सर्च करेंगे वन ज़ीरो, ठीक है। अगर हमने वन ज़ीरो सर्च किया तो मान लीजिए इधर हमारा ऐसा कुछ है, ठीक है। तो हमको ये क्या रिटर्न करेगा, हमको ये रिटर्न करेगा इसका इंडेक्स, मतलब हमको रिटर्न करेगा, ये देखो ये हमारा ज़ीरो इंडेक्स है, ये वन टू, तो हमको ये टू रिटर्न करेगा, ठीक है। तो स्टार्टिंग जो नंबर है वो रिटर्न करेगा, ठीक है। तो और अगर इधर नहीं हुआ, मतलब अगर इधर नहीं मिला इसको कुछ, आ, ये नंबर, अगर ये जो स्ट्रिंग इस स्ट्रिंग के अंदर जो बिग स्ट्रिंग है, जो ओरिजिनल स्ट्रिंग है उसके अंदर नहीं मिला, तो हमको क्या रिटर्न करेगा, हमको रिटर्न करेगा माइनस वन। तो हम लोग इधर माइनस वन रिटर्न करेगा और इधर एक इंडेक्स रिटर्न करेगा जो ज़ीरो से एन तक होगा, ठीक है, सिंपली। तो हम लोग ये चेक कर लेंगे और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, अगर मिल गया, अगर ये कुछ इंडेक्स रिटर्न कर रहा है जो ग्रेटर देन और नॉट इक्वल टू माइनस वन है, तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली यस प्रिंट कर देंगे। और अगर कहीं पर हमको मिला कि ये इक्वल टू इक्वल टू जो हमारा ये फाइंड डॉट S T dot find equal to equal to minus one मिल रहा है, मतलब हमसे नहीं हो पाएगा, हम लोग हम लोग उधर नो कर देंगे, ठीक है। तो हमको क्या क्या चेक करना पड़ेगा, S T dot find ten and S T dot find eleven, ठीक है। तो हम लोग ये चेक कर लेंगे इलेवन, मैं माउस से लिख रहा हूँ इसीलिए बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है भाई, <laughs> तो आप लोग समझ लेना। तो ये हमको फाइंड करना होगा। तो अगर ये नॉट इक्वल टू ये हुआ माइनस वन और ये भी not equal to minus one हुआ तो हम लोग येस प्रिंट कर देंगे, अगर एल्स केस में हम लोग नो प्रिंट कर देंगे। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो मिलता है नेक्स्ट किसी वीडियो में, तो बाय बाय।